Hello guys, welcome to this video और मेरा नाम है AmanTrivedi. जैसा कि आप सब जानते हैं, इस चैनल पर हम पढ़ाई से रिलेटेड ज़्यादातर बातें करते हैं, तो फिर आज की इस वीडियो में हम lockdown 5.0 के बारे में बात क्यों कर रहे हैं, तो आइए जानेंगे इस वीडियो में क्यों हम lockdown 5.0 की बात कर रहे हैं और क्या कुछ इसमें नया है और क्यों मैं आपको इस चैनल पर इसलिए लेकर आया हूं। तो चलिए अपनी बात को शुरू करते हैं। मेरा नाम है AmanTrivedi. इस वीडियो में हम बात करेंगे lockdown 5.0 के बारे में, क्या कुछ इसमें नया है, क्या कुछ चेंजेस हैं, इन सारी चीजों का डिस्कशन हम आज के इस वीडियो में करने वाले हैं। तो देखते रहिए इस वीडियो को एंड तक और आपको पता चल जाएगा कि क्यों मैं इस वीडियो को आपके लिए बना रहा हूं और आपके लिए क्यों ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। तो कई लोग तो ये पहली बात तो टाइटल देख के ये कह सकते हैं कि ठीक है, इसमें नई बात क्या है, lockdown 4 पॉइंट पहले 1 पॉइंट हुआ, 2 हुआ, 3 हुआ, 4 हुआ, 5 हो गया, अभी नया क्या है, it has become cliche now. ठीक है, जिन्होंने मेरे वोकैबुलरी क्लास देखी होगी वो उनको याद हो गया होगा ये वर्ड क्लीशे, तो वो कह सकते हैं कि ये तो क्लीशे हो गया, अब इसमें नया क्या है, कुछ नया बताओ सर। तो बिल्कुल भाई नया है, लेकिन उसके लिए मैं आपसे इतना कहूंगा कि रुको जरा, सब्र करो, थोड़ा सा वेट करो, सारी बात आपको पता चलेगी। वीडियो को एंड तक देखोगे तो सब तुमको पता चल जाएगा धीरे धीरे। देखिए क्या नया है, देखिए अब सब खुलने वाला है, इसलिए पढ़ना शुरू कर दो और टाइम पास करना बंद कर दो। ये मैं आपसे कहना चाहूंगा वीडियो शुरू करने से पहले। एंड तक देखोगे तो ये पता चल जाएगा क्यों ऐसा कह रहा हूं। सर सुनो, ऐसा क्यों कहते हैं। <clears throat> Lockdown 5.2 टू lockdown 4.0 क्या कह रहा है कि ऐसा क्या है इसमें जो इस मुझ में नहीं है, क्यों इसके बारे में बात कर रहा हूं मैं और क्यों इसके बारे में मैं आपसे स्पेशली कह रहा हूं कि आप पढ़ाई शुरू कर दीजिए। इसका रीजन क्या है, इसका रीजन क्या है आपका, इसके लिए भी थोड़ा सा वेट करो, सब पता चलेगा। वीडियो को एंड तक देखो, धीरे धीरे सारी जानकारी आपको मिलेगी। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं, क्योंकि एमएचए यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने नई गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। यानी कि ministry of home home affairs ने जो आपका lockdown 5.0 है इसके बारे में सारी जानकारी अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर दी है और उन्होंने इसके बारे में जानकारी हमें दे दी है। उन्होंने कहा है धीरे धीरे तीन फेज में वो चीजों को खोलने पर जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा है कि religious places, hotels, restaurants, shopping malls to be opened from July 8 outside the containment zones, यानी कि कंटेनमेंट जोन के बाहर जितने भी religious places, hotels, restaurants and shopping malls हैं, ये 8 जुलाई के बाद खुलने वाले हैं। ठीक है, ये बात समझ में आई। तो अब religious places, hotel, restaurant, shopping malls जो हैं 8 जुलाई से खुलने वाले हैं, लेकिन for the containment zone people, जो लोग कंटेनमेंट जोन में रहते हैं या ऐसे एरियाज जो कि हॉटस्पॉट हैं या कंटेनमेंट जोन है, वहां अभी भी कोई भी रियायत नहीं होगी, वहां के लिए वैसे के वैसा ही है। ठीक है, सो अगला फेज 2 कहता है कि decision on schools, colleges, universities to be taken after July 20 after consultations with respective states and UTs, यानी कि संबंधित राज्यों या फिर आप यूटी यानी कि यूनियन टेरिटरी से बात करके 20 जुलाई के बाद स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज पर डिसीजन लिया जाएगा। यानी कि जितने भी शैक्षिक शैक्षणिक संस्थान हैं, उन पर जो डिसीजन है वो 20 जुलाई के बाद आएगा, यानी 20 जुलाई के बाद में स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज खुल सकते हैं। समझ में आई बात? तो अभी आप जो स्कूल कॉलेज स्टूडेंट्स हैं वो थोड़ा सा रिलीफ ले सकते हैं, साई ऑफ रिलीफ ले सकते हैं कि 20 जुलाई तक तो आप बचे हो, 20 जुलाई के बाद आपको स्कूल कॉलेज जाना पड़ सकता है, तब तक आपका समर हॉलीडेज भी हो जाएगा, तो तब तक आपकी छुट्टी चलेगी। तीसरी जो आपका तीसरा फेज है, इस बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा। फेज थ्री आपका है based on the assessment of the situation, dates, dates for restarting following activities will be decided. पहला है आपका इंटरनेशनल ट्रैवल, यानी कि सिचुएशन को एक्सेस एसेस किया जाएगा और उसके बाद में वो डिसाइड करेंगे कि इंटरनेशनल ट्रैवल शुरू करना है या नहीं करना है, ठीक है। तो बट इसके लिए आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अपना पासपोर्ट ही नहीं तो जाने को जाना ही नहीं है, ठीक है। अगला क्या है आपका इसमें, इंटरनेशनल ट्रैवल हो गया, हाँ मेट्रो रेल शुरू हो सकती है, तो दिल्ली या फिर जिनके शहरों में मेट्रो है, कानपुर में तो अभी है नहीं, बन रही है, जब तक बनेगी तब देखा जाएगा, फिलहाल मेट्रो शुरू हो सकती है। तो ये भी एक संभावना है कि असेसमेंट किया जाएगा सिचुएशन का और उसके बाद मेट्रो रेल वगैरह शुरू की जा सकती हैं, ठीक है। तीसरा आपका फेज थ्री में ही आगे क्या है आपका, cinema halls, gyms, swimming pools, entertainment parks, theatre bars and auditoriums, assembly halls and similar places, सब कुछ खुलने वाला है। Cinema halls, gym, swimming pools, entertainment parks, theatre bars, auditorium, assembly hall, ये सारी चीजें खुलने वाली हैं इनकी, ठीक है। इसीलिए ठीक है बोल रहा हूं, थोड़ा सा वेट कर लो, वीडियो थोड़ा सा ज्यादा लंबा नहीं है, बिल्कुल थोड़ा सा और लंबा है, उसके बाद हमारी पूरी बात खत्म होती है। नेक्स्ट आता है आपका सोशल, सुनिए ये वाला बहुत ध्यान से सुनिएगा, social, political, sports, entertainment, academic, cultural, religious functions and other large congregation, ये सब कुछ शुरू होगा इस सिचुएशन को एसेस करने के बाद, यानी कि government is in mood to start all these activities, चाहे वो सोशल एक्टिविटी हो, पॉलिटिकल एक्टिविटी हो, स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो, एंटरटेनमेंट एक्टिविटी हो, या एकेडमिक, कल्चरल, रिलीजियस, या फिर किसी भी तरीके का कॉन्ग्रीगेशन, किसी भी तरीके के भीड़ आपका जो इकट्ठा होना है, ये आपकी शुरू होने वाली है, ठीक है। सो नाउ दो वर्ड्स पे ध्यान दीजिए, एक हो गया आपका एकेडमिक और हो गया large congregation. These are very two important words, इन पे बहुत ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये दो आप जो सुन, सुन रहे हैं, यानी कि एकेडमिक और लार्ज कॉन्ग्रीगेशन, यानी कि एकेडमिक प्रोग्राम शुरू होने वाले हैं और लार्ज कॉन्ग्रीगेशन जिसमें भीड़ होती है, आपके एग्जाम में भीड़ होती है, और एकेडमिक मतलब एग्जाम से रिलेटेड चीजें हैं, यानी कि आपके एग्जाम्स भी शुरू हो सकते हैं। तो बात समझ में आई? तो मैं क्या कह रहा था, यही कह रहा था कि पढ़ना शुरू कर दो, पढ़ना शुरू कर दो, डेट्स भी जल्दी ही आ जाएंगी आपके एग्जाम्स की, ठीक है। अब देखिए एसएससी ने अपने नोटिस में क्या कहा था, एसएससी ने अपने नोटिस में कहा था कि they will declare the result of the dates Declare, they will declare the dates will be announced at least one month in advance for the convenience of candidates. यानी कि एक महीने पहले वो डेट्स को बता देंगे। तो अगर आप ये मान के चलो कि ये सारी एक्टिविटीज ओपन होते होते जुलाई आ जाता है, तो वो अगर जुलाई के एंड तक अगर वो डेट्स अनाउंस करते हैं, इसका मतलब एग्जाम अगस्त सितंबर, आप ये मान के चलिए अगस्त सितंबर तक हो जाएगा, अगस्त एंड या फिर सितंबर शुरुआत तक आपके एग्जाम्स शुरू हो सकते हैं। बात समझ में आई? लेकिन आप में से कुछ लोग होंगे अभी कि अरे एसएससी तो एक महीना पहले डेट बता दी कि मैं चिल करूंगा, तो अगर आप चिल करोगे तो टू इयर्स लेटर आप क्या करोगे वो भी देख लो, ठीक है। इसलिए मैं आपसे कहूंगा चिल करने का टाइम गया, अभी पढ़ाई करने के टाइम आ चुका है। बिल्कुल गवर्नमेंट पूरे तरीके से मूड में है। Now it's not, government is not in mood for restricting any actions, any activities. वो ज़्यादातर चीज़ें खोलने के मूड में है। आप देख सकते हो जब वो सोशल एक्टिविटीज़, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़, आपके स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, जब रिलीजियस गैदरिंग, इन सबको अलाउ कर सकते हैं तो पढ़ाई लिखाई तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उन्हें भी अलाउ कर दिया जाएगा। अगर ऐसा हो रहा है इसका मतलब lockdown ऑलमोस्ट ओपन होने वाला है, ज़्यादातर चीज़ें ओपन होने वाली हैं। जो लोग का डाउट है कि कंटेनमेंट जोन में अगर होंगे तो एग्जाम कैसे होगा, तो कंटेनमेंट जोन से रिलेटेड कुछ ना कुछ चीज़ें निकाली जाएंगी। आप उस चीज़ पे, ये काम आपका, ये सोचना आपका काम नहीं है, वो काम एमएचए का है, वो सोच लेगा और गाइडलाइन जारी कर देगा। तो तुम ये मत सोचो कि आपका ये वो डेट आएगा या फिर आपका कंटेनमेंट जोन में होगे तो कैसे पहुंचोगे, या ये नहीं होगा वो नहीं होगा, ये सब काम आपका सोचना नहीं है। आपका काम क्या है, पढ़ना, स्टडी करना शुरू कर दीजिए। काफी टाइम पास कर लिया, काफी इधर उधर पबजी खेल लिया, इधर उधर मीम्स बना लिया, काफी कुछ हो गया। अब सीधा फोकस आपका होना चाहिए पढ़ाई पर, क्योंकि पढ़ाई से इसलिए क्योंकि एसएससी ने कहा है एक महीना पहले बताएगा, आप एसएससी के भरोसे बैठोगे, क्या पता एसएससी तुम्हारे भरोसे बैठा हो, इसलिए किसी के भरोसे मत बैठो, पढ़ाई पर ध्यान दो। एक महीना मिलेगा, एक महीने में तुम फन्ने खानी बन जाओगे, एक महीने में तुम झंडे नहीं गाड़ लोगे, ठीक है। इसलिए बिल्कुल पढ़ाई में लग जाइए। क्या करना है आपको, आज से तैयारी शुरू करिए, कल संडे है, कल से लग जाइए, एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाइए, ठीक है। टाइम टेबल बना के, सिर्फ टाइम टेबल बना के उसको रद्दी में नहीं डालना है, उसको सिर्फ मोबाइल में नहीं डालना है, उस पर स्टिक करना है, यानी कि उसको आपको अच्छे से फॉलो करना है, ठीक है। तो make a time table and do stick to it. अगर आप स्टिक नहीं कर रहे हो उस टाइम टेबल पे तो कोई फायदा नहीं है आपकी पढ़ाई लिखाई का, सब आप वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। तो एक टाइम टेबल बनाइए, स्टिक करिए। टाइम टेबल कैसे बनाते हैं इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा। टारगेट सेट करिए, आपको cgl 19 का प्री मेंस देना है, cgl 20 देना है, या कोई अन्य एग्जाम देना है, आईबीपीएस देना है, एनडीए देना है, एफकैट देना है, सीडीएस, जो भी एग्जाम देना है उसको टारगेट सेट करिए, टारगेटेड स्टडी करिए। आप ये मान के चलिए कि आपका एग्जाम 20 अगस्त को है, आप ये मान के चलिए अभी आपके पास जून बचता है, जुलाई बचता है और 20 दिन अगस्त का है, तो ऑलमोस्ट दो ढाई तीन महीना बच रहा है। इतना टारगेट लेकर तैयारी करो, इतना टारगेट लेकर तैयारी करोगे तो जरूर भला होगा और एग्जाम तक आपकी अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी। जो लोग अभी चिल करेंगे वो लोग बाद में यही करेंगे। मैं नहीं चाहता कि आप में से कोई भी ऐसा करे, ठीक है। इसलिए पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, पूरी ताकत से, पूरी हिम्मत से पढ़ाई में लग जाइए, ठीक है। चलिए, अगर आप आ, मुझे नहीं जानते हैं तो आप मेरे बारे में यहाँ पढ़ सकते हैं। इसके अलावा Unacademy पर मेरे ये सारे कोर्सेज प्लान्ड हैं। एक master course on error detection एक जून से शुरू है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का कोर्स आठ जून से शुरू है, वन वर्ड का पंद्रह जून से, इडियम्स एंड फ्रेजेस का तेईस जून से शुरू है। इन सारे कोर्सेज में एनरोल करने के लिए आप मेरा रेफरल कोड AMANT इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पे, और स्क्रॉल में भी आपको नंबर दिख रहा होगा, वहां से मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं और पूछ सकते हैं, ठीक है। तो Unacademy का सब्सक्रिप्शन लीजिए, पढ़ाई कीजिए, इन सारे टीचर से आप पढ़ सकते हैं अगर आप Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन लेते हैं। और आप मेरा रेफरल कोड भी यूज कर सकते हैं AMANT, जिससे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। ऑलराइट, तो आई थिंक अभी के लिए इतना ही इनफ जानकारी आपको मिल गई होगी lockdown 5.0 क्या है और क्यों मैंने कहा कि पढ़ाई में लग जाइए और क्यों मैंने ऐसे सारे एजम्पशंस दिए हैं। So I hope you enjoyed the session. अगर पसंद आया हो, मजा आया हो तो वीडियो को लाइक करना, नहीं पसंद आया हो तो बंद कर देना या डिसलाइक मत करना, क्या करोगे डिसलाइक करके, ठीक है। तो वीडियो को पसंद आया हो तो लाइक करना, शेयर कीजिए अगर अपने फ्रेंड्स के साथ में। आई थिंक थोड़ा सा फनी बनाने की कोशिश मैंने की थी, आई थिंक आपको मजा आया होगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप आई बटन पे क्लिक कर, आप क्लिक करके वर्ड पावर मेड इजी की समरी भी देख सकते हैं। तो अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिए आई बटन पे क्लिक करके वर्ड पावर मेड इजी आप पूरी पढ़ सकते हैं इस चैनल पे। So thank you so much for watching this video. Have a good day ahead, bye bye, take care and have a good day. Thank you so much.